तुमस्कार विग डिबेट में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ विजेंद्र आजचर्चा सडख पर संग्राम की कॉंग्रेस के राजभवन खेराव के साथ मद्दप्रदेश में चुनाव का सडख संग्राम शुरू हो गया है ट्विटर पर सरकार को घेरने वाली कॉंग्रेस ने आलाकमान की निर्देश पर सडख पर भी सरकार को घेरने की कोशिश की कमलनात की अगवाई में महंगाई विरोजगारी समित कई मुद्दों को लेकर कॉंग्रेस कारकरता राजभवन का घेराव करने निकले करीब 10,000 कारकरताओं की भीड के साथ कॉंग्रेस ने सरकार को अपनी ताकत का एसास कराया 6 मैने बाद सरकार बनाने का दम भरा वहीं सीम शिवराज ने कॉंग्रेस के प्रदर्शन को हवा हवाई बताया बीजेपी निता इसे फ्लॉप शो बताते दिखे देखिए रिपोर्ट कॉंग्रेस नेताओं को रोकने में पेल रही कारकरता बेरिकेट तोड़ते हुए आगे बढ़ गए कारकरता पैदल जबकि कमलनाथ नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविन सिंग और दूसरे बड़े नेता ट्रक पर सवार होकर आगे बढ़े पुलिस ने विदायक जीतु पटवारी कुनाल चौदरी समेथ 50 कारकरताओं को ग्रफतार किया कारकरताओं को तीन बसों में भर कर पुलिस प्रदर्शन इस्तल से लेकर रवाना हो गई DCP साइं कृष्ण थोटा के मताविक प्रदर्शन में 5000 की भीड़ थी ग्रफतारी के बाद कॉंग्रेस नेता और कारकरताओं पीछे हटना शुरू हो गए इस बीच कमलनाद भिकार्च से रवाना हो गए कॉंग्रेस का प्रदर्शन करीब 2 घंटे चला जवार चौक से पैदल मार्च शुरू होने से पहले सभा में PCC चीप और पुर्व मुख्यमंत्री कमलनाद ने कारकरताओं से कहा सबसे बड़ी परिक्षा अगले 6 महिने में आपकी निश्टा की है नेता प्रतिपक्ष डॉक्टर गोविंग सिंग ने कहा आज पूरे प्रदेश में बदलाव के लेर है बैमान सरकार को उखाडने के लिए ये प्रदर्शन है जीतू पटवारी बोले मैंने किसानों को 3000 रुपे क्विंचल गेउं का दाम देने की मांग की तो मुझे विदान सभा से निलंबित कर दिया सरकारी पैसे से भाजपा दफ्तर में खाना खिलाने की बात उठाई मैंने गलत किया किया अब की बार BJP 50 के पार नहीं पहुचेगी जेपी अगरवाल बोले कॉंगरेस के कारकरता बीजेपी से डरते नहीं अंग्रेजों को मार मार कर इनी कॉंग्रेस के कारकरताओं ने भगा दिया था आपकी निष्ठा आपको याँ खीच के लाई है और यही निष्ठा यहाँ कोई पुरुसकार नी मिलना यहाँ कोई ठेकार नी मिलना यहाँ कोई कमेशर नी मिलनी यह तो आपकी निष्ठा है जो आपको खीच के लाई है और सबसे बड़ी परिक्षा सबसे बड़ी परिक्ष इधर बीजेपी के नेता ट्विटर पर इस प्रदर्शन को फ्लॉफ शो बताते दिखे मुक्यमंत्री ने कहा किसी भी बहाने हल्ला करना कॉंग्रेस का मकसद बन गया है खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे रहना विधान सबा में चाहिए लेकिन किसी ना किसी भाहने किबल हंगामा खड़ा करना अब कांग्रेस का मकसद रह गया है वोपाल में कांग्रेस के प्रदर्शन के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलात ने इसमें शामिल कारकरताओं का अभिनंदन किया उन्होंने ट्विट किया कि कॉंग्रेस के कारकरता का होसला दो गुना हो गया है उन्होंने ये दावा भी किया कि 6 महीने बाद प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी कॉंग्रेस के दावों के बीच बीजेपी की अपनी तैयारिया है 2018 से सबक लेकर बीजेपी हर कदम बारिकी से रख रही है अलाकि वादें और दावों में दोनों एक दूसरे से आगे निकलने की खोड में है अतुल शर्मा सुराजे एक्सप्रेस वोपाल इस पर ज्यादा चर्चा के लिए मौजूद है हमाज साथ शेलेंद्र जैन हमारे साथ कुछ देर में होंगे विधायके बीजेपी के सुरेश राजे साब हमारे साथ विधायक मौजूद है इस्टूडियो में उनका बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ होंगे योगी राज योगेश जी वरिश पत्रकार राजे जी आप से पहला सवाल सी-म कह रहे हैं कि आपको विधान सभा में होना चाहिए आप लोग सड़को पर हैं साइध सी-म साब ने देखा नहीं हम विधान सभा में भी थे विधान सभा की कारवाई जब चल लही थी तो हम सदन में थे लेकिन हमारा प्रदर्सन पहले सित्ष है था और ये प्रदर्सन क्यों करना पड़ा ये सीम साब भी बहुत भली बात जानते है जब बेवज़े की बात पर जिसका कोई ओचित नहीं जे और सदन नहीं चलने जाना सिर्फ कुल मिलाके विपच्च के विधायक सदन में अपने प्रस न पूछें इसलिए सदन को किसी न किसी महाने से कहने को तो एक महीने का सदन था लेकिन हमें नहीं लगता कि पूरे एक महीने के सदन के कारकाल में दस मेटके भी हमारी हो पाएंगी ये मंसा है सत्ताधारी दल की और ये कहना ठीक नहीं है कि हम सदन से भागना चाहते हैं या हम सदन चलाना नहीं चाहते अरे जिम् लगा रहे हैं कि सदन भै होना चाहिए आप तो देखो न हमको तो जिस दिन से दाज तो मिला है सो में सो पर्चेंट हाजरी होगी मैं आपके माध्यम से आप रिकोर्ड में देख लें एक मिनट यह घंटे भी हम नदारत नहीं रहे होंगे सदन से यह हम सदन के प्रती हमारी ज मुद्दे ही मुद्दे है अब कि मुद्दे की बात करूं सबसे पहला मुद्दा यह जो सरकार है बरतमान में यह सरकार चल रही है यह भारती जनता पाइटी का नेत्रत भी जानता है कि जनादेश की सरकार नहीं थी यह कैसे जोर तोर करके और क्या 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 इसमें घ तंत्र में वरोसा नहीं सम्मधान में वरोसा नहीं और इसकी तोमत किस पर बोले कांग्रेस नहीं चाहती के सदन चले कांग्रेस नहीं चाहती कि अब ये बताईए जाप हमारे विदायकों की बात सदन में सुनी नहीं जाती अगर एक विदायक प्रस्ण पूछे और मंत्री को एक रटा रटा है जवाब है कोई भी मंत्री हो देखेंगे देख रहे हैं जाच चल रही है एक प्रस्ट के जवाब में आज हमारे एक बेला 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 बे अब अगर हम इन मुद्दों को उठाते हैं सरकार सदन से भागना चाहती है और तौमत लगाती है कि विपक्ष और कांग्रेस के विजाएक सदन नी चलने देते आप देखिये न हमारी काम अंसा नहीं है सदन चलाने के हम तो चाहते हैं दिख्वजाई सिंग जी के समय में साठ साठ दिन की बैटके होती थी दो दो डाइडाइ महीने सदन चलता था आकरकार कहां गए वो दिन यह कैसी परमपरा है यह कैसा लोकतंतर का मंदर जिसे हम कहते हैं जनता हमें माह इसलिए बेजती है हम जनता के मुद्दे उठाए और हुजूर अगर पाई दिन का सदन चलेगा पाई दिन में दो दिन में दो दिन के बाद सदन खतम कर दिया जाएगा निश्चत काल के लिए तो आगरकार हम जनता को क्या जवाब दे कि आपको किसलिए चुनकर बेजा है आप हमारी बाती नहीं उठाते हैं, तो ये बिसे ही है, और ये कहना ठीक नहीं है, और जहां तक सिबराज जी का सवाल है, तो बहुत नियाद करें, 90 से पहले के, सिबराज जी भी इस तरह के आंदोलन करकर के यहां तक पहुंची हैं, सीधे नहीं पहुंच गई, और विपच कि अधिक परणी के पुराणी समस्य आए, तो क्या एक मैसेज ये कायर करता हूं कि एक जूट होकर चुनाल वड़ना है? लेगिसाब जहां तक सवाल गुतबाजी का है, अब इसमें क्या कहूंँ, मेरे से बहतर आप सब जानते हैं, हमसे कहीं जूटाजी बह zuWhat हैं, हमारे गुट की झिन्था न करें, हमारे यहाँ तो गुट है ही नहीं, हमारे यहां तो एक नेता है, सम्मानी कमणलाजी उनके नेतरत में चुना होगा कमनलाज जी को हम सम मिलकर सीएम बनाएंगे और इसलिए हमारे हैं किंतु परिंतु कोई इस्तान नहीं है और ये दिखिए ये तो ठीक है कांग्रेस में कुछ तोमत लगाने को नहीं बनना तो स्थेखिए ये कर दो अब मैं यहां आपके यहां बैठके कितने नाम के नादू करने कि इनके गोटे हैं आप बताएं कहीं का पार्टी अंवाले 2023 में सरकार बनाने जा रही है जी बीजेपी की नेता कह रही है राज़े जी कि आपकी पार्टी जो है वो मुंगेरीलाल के हसीट सपने देख रही है उनकी सरकार नहीं आने वाली है शिवराज जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं उन्हीकी सरकार रिपीट होगी बीजेपी की अगर सिवराज जी को अपनी नीतियों के बारे में इतना ही वरोसा था अपने 15 साल के कारकाल पर इतना ही वरोसा था तो जनादेश कमलनाज जी को मिलाता कांग्रेस पाइटी को मिलाता पांच साल इंतजार करते और फिर जनता जबाब देती फिर ये जनता की अधरत में जाते और पूछते के नहीं ये कमलनाज जी के पांच साल के हिसाब जी है और 15 साल का सिवराज जी का हिसाब जी है तो ये लगातार उनीज़ साल से स्था में बेट को समझ रहें हमसे ग्यारा महिने की सरकार के रहे हम तो इसको भी देने तैयार है एक पुरानी परेशानी रही है लेकिन कमलाच जी ने बोला है की अगले छक्व महीने आपकी निष्टा के है निष्टा दिखाने के लिए बिल्कुल सही बात है, कॉंग्रेस के लिए तो अब ये एक करोवर बरो की स्थिति है और ये बहुत बहतरीन उनके पास अफसर था, एक जुटता का और मुझे ऐसा लगता है कि कॉंग्रेस ऐसा नहीं कि इस मामले में थोड़ी सफल भी होई कि वह एक दिगविजा सिंग जी को छोड़ दिया जाए, उनकी या व्यस्तता है रही हूँ या जो भी एक निजी कारण रहा होगा बाकि अमुवन मद्यप्रिदेश के जितने तमाम बड़े कॉंग्रेस के नेता है वो सारे नेता इस प्रदेशन में शामिल हुए और प्रदेशन सफलता पूरवक संपर में उन्होंने किया अब यह दिगर बात है कि यह असर कितना डालता है क्योंकि कई उसमें इशूज ऐसे थे अब जिसे बार बार एक इशूज आता है कॉंग्रेस की तरफ से अडानी को लाज पहुचाने वाला जो मामला आता है जिसे न सफ़षर की होता कि यह मुद्धा आप जनता के मन में कितना बेटा पाऊगोरी कि क्या है कि यह डारेक करनेक्शन इतना जाधा नहीं लगता कि पब्लेक सीसर अडानी का बहूत जाधा यहां तक इस प्रदर्शन की बात है तो इस प्रदर्शन को में मुझे यू लगता है कि यह अपनी अपनी शक्ती विजिन दा पार्टी दिखाने की एक कवायद है अब जब की आप जानते हैं कि जब इन्हें सेंबू अगल चीफ मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट के रूट में रस्ताविद करने का विशा आया तो कितने सारे निताओं ने इस पर प्रश्टे चिने लगाए कि अभी तै नहीं है कौन सीम बनेगा तो यह सब कॉंग्रेस की इंटर्नल पॉलिटिक्स का हिस्सा है और इसमें मैं नहीं समझ में आता है कि जंदा के जुड़े हुए कोई भी मुद्दे कोई भी जंदा की भावना है इसमें समायत थी यह विशुत रूप से पॉलिटिकल अबिशन के लिए किया गया एक श्रक्ति प्रदर्शन परमाता हूं जी जैंजाब आप बोल रहे हैं कि उनकी पार्टी में एकमत नहीं है कमणलाज जी के नाम पर तो क्या आपकी पार्टी में एकमत है क्या आप दो हजारे चुनाओं में शिवराज जी के नाम पर जाएंगे पुछज़ पार्टी के अंदर कहीं कोई लीडर्शिप को लेकर नहीं कोई इस तरह की शितिन प्पीनियन नहीं है पार्टी के अंदर कहीं कोई ग persuasion नहीं है पक्षले लंबे समय से हमारा с मारा ट्रैकर एक और हमानी शुराजी के देतरिपने हम लोग हमेशा जीते आए हैं और 2018 में भी कॉंग्रेस पार्टी की तुला में भारती जत्ता पार्टी ने अधिक मत प्राप्त किये थे जी अंक्रेस के हिसाब से बहले पीजेपी उस्चीटों कॉंग्रेस को भी बहुमत नहीं मिल पाया तो यह कहना भी उचितनी होगा कि कॉंग्रेस को मेंडेट मिला या जन्ता का वो मिला तो यह सुचुरेशन अलग टाइप की थी लेकिन शिराज जी एक हमारे एक जन नेता है मदर प्रदेश में उनका कोई विकल्प नहीं है वाम कि लीडर्शिप में आपकी पार्टी में कोई कन्फ्यूजन नहीं है तो फिर आपकी पार्टी के कही निता क्यों बोलते हैं कि गुजरात मॉडल लागू होना चाहिए वुपेंड जैसे सी एम का कोई नाम आना चाहिए यहां पर ताकि चुनाओ जीता जा सके MP में अब ये एक विशे कहां से आया है कौन इस विशे को लेके आए हैं इसमें मेरे को कोई आईए नहीं है कि एम पी में भी गुजरात मॉडल लागू होना चाहिए तो ये प्रेस्ट आप उन्ते जरूर करिएगा कि उजरात मॉडल आना चाहिए तो क्यों आना चाहिए लेकिन जहां तक मेरा विश्टिकत अभी मत है मेरी इस पर समानिता है कि राजी के नियतृत में हम सब लोग को अगला चुनाओ लड़ेंगे और ठीक है ठीक है इस पर राजे साब हैं वरिश्विधायक हैं राजे जी कैसे देखते हैं वो कह रहे हैं आपके या तो लीडर्शिप पर कन्फूजन है आप कैसे चुनाओ लड़ेंगे फिर बीजेपी के खिलाफ दरसल मिसे लिए सेलेंजी की मजबूरी है बुझे तो नहीं कह सकते कि कन्फूजन उनके नहीं है बलकि कन्फूजन ही कन्फूजन है हमारे हैं कोई कन्फूजन नहीं है हमारे हैं सिर्फ एक नाम है जिसके नेत्रों तो हम चुनाओ लड़ने जा रहे हैं कमलाजी के नाम पर चुनाओ सत्ता बहुत बरिष्ट विजाएक हैं मैं तो अभी नया नवेला विजाएक उन सदन में जे मेरी समझ से परे है यह बात कहना कि बोटों को प्रस्त तो हमारा ज्यादा था लेकिन सीट है कुछ कम थी जिस पाइटी से सेलेंजी आते हैं मैं भी उस पाइटी में भरसो रहा हू जे यह उस पाइटी की नरीती ननीती या किसी से मेल नहीं खाती लेकिन मुझे तो पता नहीं चला के आकरकार सेलेंजी जीएसे विजाएक बैटे रहे तमाम मं वहां इस बिचार्दारा के विजायक बैटे रहे उन्होंने एक कैसे सुईकार कर लिया कि एक चुनुवी सरकार को हम अटा कर और एक ऐसी सरकार को जनम दे जो जीवन वारा हमारे लिए एक ऐसा एक्षप्रस्ण बन जाएगा कि भारती जनता पाइटी में भी यह होता है तो यह मेरा कहना है है यह इसलिए मेरा कहना है कि up और तो जन सिर्फ यह है तो भारती जनता पाइटी में है कांग्रेज में no confusion सर्फ एक ऐ वास, एक ऐ मुद्दा एक ही नेता जै जै कामनला waving ठीक है योग योगराज जी कैसे देखते है इस पूरे कॉंटेक्स को आपने बीजेपी के विदायक को सुना अपने कॉंग्रिस के विदायक को सुना वो कह रहे है कि एक एक अग्ररसिव शेली में बहुत दुनों से मद्ढेप्रदेश में भुपाले में देखने को नहीं मिला था तो मुझे तो यह ठीक लगता है कि विपक्ष जो है चेतन नहीं हुआ है वो थोड़ा बहुत भी सही लेकिन थोड़ी सी उसने एक उपस्तिती दर्जर राजदनी में कराई है जिसकी बहुत लंबे समय से दरकार थी क्योंकि जब तक आप अग्रेसिव नहीं होंगे जब तक आप आकरमक रुख नहीं अपनाएं कॉंग्रेस पर चार्जेज यहीं लगते हैं कि एक तो यह सोशल मीडिया की पॉलडेक्स करते हैं एक सबसब बड़ा जो चार्जेज उन पर लगते हैं कि गोटों में बटी पूरी की परटी है तो आज कम सकम एक धिगवे सिंग जी को चोड़ दिया जाएं तो बाकी सफर कर रहे थे और बागी लोग सब्ड़कों पर पैदल चल लए तो इसमें भी कहने वाली बात है कि जब तक आप सब्ड़कों पर नहीं उतरेंगे सब्सक्राइब करेंगे तो जो मैसेज आप कन्वे करना चाहते हैं अपनी यूवा पेड़ी को वो कन्वे नहीं कर पाए थोड़ बहुत अच्छा है और कॉंग्रेस ने अपनी उपस्तिती दर्ज गणाई है मैं इसको पॉजिटिव उसमें लेता हूँ ठीक इस पर रियक्शन लेते हैं शेलेंज जैन साब से जैन साब नेता पर्टिपक्ष गोविन सिंगा कहना है कि बैमान सरकार को उखाडने के लिए प्रदर्शन था तो मैं अपने आपके चैनल में और उपस्तित राजे जी के बात का जबाब देना चाहूँगा अब वो बोल रहे हैं कि सर्विना माननेता है जैजय कमलाद यही संस्प्रती से जब तक यह उबर उठके नहीं आएंगे तब तक कांग्रेस का कोई उधार नहीं होने वाला है यह जैजय संस्प्रती से हमें उबर ना होगा अब आप बताएए पूछे इनसे के कमलाद जी को देगवजा सिंग जी सिकार होंगे क्या कमलाद जी सिकार होंगे क्या अरुन यादाओ जी को सिकार होंगे क्या आप राहुल सिंग राहुल भाया को सिकार होंगे ये बहुत मिलियन डॉलर कॉशन है कि यहां महतो कांचाएं इतनी हिलोरें ले रही हैं लोगों की कि विचार धारा तो बार्ण हो गई है वेरेंज अगर राजी जी कभी बीजीपी में रहे हैं तो जिन जान में आना चाहिए कि विचार धारा पे आधारत अधर कोई राजनेतिक दल है तो वह भारती जन्ता पार्टी है और आज हमी ही कह रहे हैं कि हमारी सरकार गिरा दी और पटक दी और सरकार बना दी अरे भाया जो व्यक्ति अपने कुल को अपने कुटुम को एक नहीं कर रख पाया वो प्रदेश को क्या ही कर रख पाएगा यह आज हम सब लोगों के ध्यान में है किस तरह से इन फाइटिंग में कॉंग्रेस पाटी टूटी कॉंग्रेस पाटी के विधायक टूटे और किस तरह से जन्ता ने मेंडेट दिया है यह कोई ऐसा नहीं है कि इतने विधायक आके और बीजेपी में मिल गए और सरकार बना ली हम पब्लिक के बीच में गए हमने जनादेश लिया है और जनादेश जो है कमासाज जी के खिलाब गया है जनादेश में इस बात का इस पस्ट उलेक का कि जन्ता के साथ छलाबा हुआ है और जन्ता ठगी हुई महसूस कर रही है और उस समय जन्ता ने जिस तरह से आर्की जन्ता पार्टी के पक्ष में जनादेश देके अपने जन्ता इसका जवाब दीजिए आपको जय कमानलाग बोले से इतराज है तो आपकी पार्टी में भी तो जय जय मोदी होता है अर्वर मोदी घरगर मोदी यह क्या है यह जय मोदी यह जय मोदी नहीं है आप जाओ तो अभी आपने विकास यात्रा में हमारा बढ़िया नौह रहा हमने पूरे विदान सभा की पैजल यात्रागी और लोगों का आपने संतुष्टी का भाव पर इसक्षित हो रहा था हमके चेहरों से भार्ती जन्ता पार्टी की नीचियों के पर दी लोगों ने समयन इजक्ति किया मुझे नहीं लग रहा है कि आप कहा की बात कर रहे हैं यह थेक राजय साहब इस पर जवाब दिजी एक सवाल और है कि आपकी पार्टी के बारे में बीजेपी के कहीं नेता बोलते हैं कि आपके पास मुद्दध नहीं है दिवाली अपने मुद्धों के आपके पास देखी विजय जी मैं बहुत इस पर आपके सामने खेना चाहूंगा कि जिन्नों ने कहा कर मुद्दे नहीं है अब कितने मुद्दों की बात करें मुद्दा मेंगाई का हो मुद्दा बेरोजगारी का हो मुद्दा भ्रष्टा चार सरचर के बोला है उसका हो और मुद्दा चाहे एक बात बताओ बेरोजगारी खतम करने के लिए 20 साल कम थे 19 साल कम है मेंगाई पर काबू पाने के लिए 19 साल कम है और जहां तक सवाल है पंचायती राज को द्वस्त करके रख दिया यह 20 साल के इनका प्रबंदन अभी कह रहे थे मेरे को बड़ा आश्य लिए बता सकते हैं बहुत अची तरीके से आप देखिए अभी आप जाके समय में यह सरकार बैटिए मैं सरकार के सामने ही मैं तो बेपस का बेदाएगू जे इसे बात कर अभी बिन मोसम बरसात हुई बिन मोसम हवा आंदी आई कितना बदल का नक्सान हुए सरकार ने कहीं एक रुपए की गोसरा नहीं की सर्वे कराने की बैट पेजा तो तब देंगे जब सर्वे होगा सर्वे कराने ही नहीं है अब आजाए आप अभी बहुत अच्छा एक इन्होंने चुनावी वो लाए हैं अब उसको मैं यह कहूंगा उसको आगे नहीं बोरूँगा सेंटें लेकिन जिस लाडली घर के घर में कमलना जी के समय में 100 रुपे में 100 यूनिट बिजली का बिल आता था आधरनी जैन साब उस लाडली बेना के घर में जाकर देखो एक हजार से लेके तीन हजार तक बिल आने लगा उस किसान के जा कर देखो जिस किसान कि पसल पकी घरी है लेकिन वो पूरे के पूरे ट्रांक पार्मार उठा लिये जा रहे है क्यों? कि आपने बिल नहीं बरा, किसान कह रहा है कि मेरे जाब एक महिने बाद फसल आएगी, मैं फसल पार बिल बरूंगा और यह मैं उस इत्ति को बता रहा वह आपने कहा विकास जात्रा के दरान की यह घटना है आपकी इस एहर विकास जात्रान सोल निकल लाई थी उदर किसान कि रोख सारी मुद्धे मुद्धे मुद्धें कि नहीं है व्युक्राइब में दावे हैं कोई भी थोड़े कहेगा कि सब हमारी सरकार नहीं आएगी जी और ये बात से ही कि इसके पक्षमे सरकार के पास्त मतला लॉजिकली बात है उनकी और कई चीज जो उन्होंने गेमचेंजर स्कीम जुनको कहा जा रहा है उसमें गेमचेंजर स्कीम यह भी कहा जा लोगों पर और वो आदमी जो गरीब जिसके घर में रहने को जगे नहीं थी उसको यदि आप च्छेसु इसकर फिट का टोकड़ा दे रहे हो रहने के लिए मकाम बनाने के लिए तो यह कहिना कहीं सरकार के लिए वेनिफिट होता ही होता है ऐसा ही लाड़ली बैना भी कहिन कैसे देखते हैं आप इसे यह वैसा ही बात है जिसकी हम पहले अपने आपके इंटिव्यू के पहले इसे मैं कह रहा हूं कि पार्टी के अंदर इन फाइटिंग बिलकल जोर चोरों के हैं जिए दिली के चकर लग रहे हैं अपने आपको नेता इस्थापित करने की होड़ ब और अगर अंतिम लक्ष से सब्सक्ता प्राप्त करना है तो मैं समझता चाहूंगा समय का भावे आप तीनों महमानों का बहुत बहुत शुक्रिया चैलेंज जैन साब हमारे साथ विधायक जूड़े थे बीजेपी के आपका बहुत बहुत शुक्रिया योगिराज जी आप धरी की धरी रह जाएंगे फिलाल बिग डिबेट में आज के लिए इतना ही आप देखते रहे है सुराज एक्सप्रेस नमस्कार